नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे Vinay Study Can में स्वागत है। दोस्तों, यदि आप assistant professor, CGPSC, CG VYAPAM या इससे रिलेटेड किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं छत्तीसगढ़ विस्तृत अध्ययन, जिसके अंतर्गत आज हम देखेंगे छत्तीसगढ़ के जलप्रपात। दोस्तों, यह भाग एक है। इसमें दोस्तों हमने पूर्व पूछे गए पीएससी के प्रश्नों का जो है समावेश किए हैं। ठीक है दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल का आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हमारे और जितने भी नए वीडियो हैं उनको नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। इस राज्य में निम्नलिखित में से किस नदी पर जगदलपुर के निकट चित्रकूट जलप्रपात स्थित है? बताइए दोस्तों, ऑप्शन है A Godavari, option B Sabari, या ऑप्शन सी इंद्रावती, या ऑप्शन डी संखनी। दोस्तों, इसका सही आंसर है इंद्रावती। दोस्तों, इंद्रावती नदी पर जगदलपुर के समीप चित्रकूट जलप्रपात निर्मित है, जिसकी चौड़ाई 300 फीट तथा ऊंचाई जो है 90 फीट है और यह जो है भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात होने के कारण इसे जो है भारत का नियाग्रा भी कहा जाता है। दोस्तों, यह जो है छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जलप्रपात है तथा मौसम के अनुसार जो है इस जल का जो है रंग बदलता है। याद रखेंगे दोस्तों, मौसम के साथ जो है इसका जल का रंग जो है बदलता है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा, चित्रकूट इनमें से किस वर्ग में सम्मिलित हैं? बताइए दोस्तों। ऑप्शन ए है अभ्यारण्य, ऑप्शन बी शैलोत्कीर्ण गुहा, या ऑप्शन सी भूमिगत गुफा है, या ऑप्शन डी एक जलप्रपात है। दोस्तों, चित्रकूट यह जो आप सभी को पता ही है, यह जो है एक जलप्रपात है। ठीक है दोस्तों, कभी-कभी जो है घुमाकर जो है इस प्रकार का भी प्रश्न दे दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ में चित्रधारा का मुख्य स्रोत निम्न में से कौन सा नदी है? बताइए दोस्तों, ऑप्शन ए है तांदुला, ऑप्शन बी सबरी, या ऑप्शन सी इंद्रावती, या ऑप्शन डी शिवनाथ। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में चित्रधारा का मुख्य स्रोत है इंद्रावती। याद रखेंगे दोस्तों, इंद्रावती। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा चौड़ा जलप्रपात है? यहाँ जो है चौड़ा पूछा गया है दोस्तों, ध्यान देंगे। ऑप्शन ए है जोग प्रपात, या ऑप्शन बी दूधसागर प्रपात, या ऑप्शन सी शिव समुद्रम जलप्रपात, या ऑप्शन डी चित्रकूट प्रपात। दोस्तों, इसका सही आंसर है चित्रकूट प्रपात।
अगला प्रश्न दोस्तों, कौन सी नदी प्रसिद्ध चित्रकूट जलप्रपात बनाती है? ऑप्शन ए है इंद्रावती, या ऑप्शन बी तांदुला, या ऑप्शन सी केलो, या ऑप्शन डी गेज। दोस्तों इसका सही आंसर है इंद्रावती। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्न में से किस जलप्रपात की तुलना नियाग्रा के जलप्रपात से की गई है या भारत का नियाग्रा कहा जाता है? आप सभी को जो है इसका आंसर पता ही होगा दोस्तों, भारत का नियाग्रा। ऑप्शन ए है तीरथगढ़ जलप्रपात, या ऑप्शन बी चित्रकूट जलप्रपात, या ऑप्शन सी दोनों ही, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका सही आंसर है चित्रकूट जलप्रपात। अगला प्रश्न दोस्तों, चित्रकूट जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन ए है 100 फीट, 120 फीट, या ऑप्शन बी 100 फीट है, या ऑप्शन सी 90 फीट है, या ऑप्शन डी 80 फीट है। दोस्तों चित्रकूट जलप्रपात की ऊंचाई है 90 फीट। याद रखेंगे दोस्तों, 90 फीट जो है इसकी ऊंचाई है। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? ऑप्शन ए सातधारा, या ऑप्शन बी चित्रधारा, या ऑप्शन सी तीरथगढ़, या ऑप्शन डी चित्रकूट। दोस्तों चित्रकूट इसका जो है सही आंसर है। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जलप्रपात चित्रकूट है, जिसकी चौड़ाई है 300 फीट। अगला प्रश्न दोस्तों, चित्रकूट जलप्रपात स्थित है। ऑप्शन ए जसपुर का पठार, या ऑप्शन बी दंडकारण्य का पठार, या ऑप्शन सी मध्य क्षेत्र, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका सही आंसर है दंडकारण्य का पठार। अगला प्रश्न दोस्तों, मलाजकुंडम जलप्रपात निम्नलिखित नदी से जुड़ा हुआ है। बताइए दोस्तों, ऑप्शन है ऑप्शन ए इंद्रावती से, या ऑप्शन बी सबरी से, या ऑप्शन सी कांगेर से, या ऑप्शन डी दूध नदी से। दोस्तों इसका सही आंसर है दूध नदी, डी। कांकेर जिले में दूध नदी पर जो है मलाजकुंडम जलप्रपात स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, चित्रकूट जलप्रपात छत्तीसगढ़ के किस जिले में है? ऑप्शन ए है राजनांदगांव जिला में, या ऑप्शन बी कोरबा जिला में, या ऑप्शन सी बस्तर जिला में, या ऑप्शन डी बिलासपुर जिला में, या ऑप्शन ए रायपुर जिला में। दोस्तों चित्रकूट जलप्रपात यह जो है बस्तर जिला में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, कौन सा जलप्रपात बस्तर संभाग में नहीं है? ऑप्शन ए सातधारा जलप्रपात, या ऑप्शन बी चित्रकूट जलप्रपात, या ऑप्शन सी तीरथगढ़ जलप्रपात, या ऑप्शन डी रामझरना। दोस्तों इसमें से जो है रामझरना यह जो है बस्तर में नहीं है, बस्तर संभाग में रामझरना जलप्रपात जो है रायगढ़ जिले में स्थित है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न दोस्तों, बस्तर क्षेत्र में निम्नलिखित जलप्रपात है। बताइए दोस्तों, बस्तर क्षेत्र में कौन कौन से जलप्रपात स्थित है? ऑप्शन एक है चित्रकूट, दो तीरथगढ़, तीन केंदई, चार सातधारा। दोस्तों इसमें से सही उत्तर जो है चुनना है। ऑप्शन ए है एक, दो एवं तीन, ये तीनों जलप्रपात स्थित है। या ऑप्शन बी दो, तीन एवं चार, ये जलप्रपात स्थित है। या ऑप्शन सी एक, दो, चार, ये स्थित है। या ऑप्शन डी एक, तीन एवं चार, ये स्थित है। दोस्तों इसमें आप देखेंगे बस्तर में जो है चित्रकूट, तीरथगढ़ और सातधारा, ये तीनों स्थित है। तो इसका सही आंसर है एक, दो एवं चार। जबकि केदई जलप्रपात जो है कोरबा जिले में स्थित है। याद रखेंगे दोस्तों, केदई जलप्रपात यह जो है कोरबा जिले में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा जलप्रपात बस्तर संभाग में नहीं है? ध्यान देंगे दोस्तों, इसमें नहीं है पूछा गया है। ऑप्शन ए है खुरसिल झरना, या ऑप्शन बी मेदरी घूमर, या ऑप्शन सी चित्रधारा, या ऑप्शन डी रानीदाह। दोस्तों इसका सही आंसर है रानी दाह। यह जो है बस्तर संभाग में नहीं है। रानीदाह जलप्रपात जो है जशपुर जिले में स्थित है। जबकि याद रखेंगे दोस्तों, रानी दरहा जलप्रपात यह जो है सुकमा जिले में स्थित है। कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है दोस्तों रानी दाह और रानी दरहा जलप्रपात में, तो याद रखेंगे दोस्तों रानी दाह जलप्रपात यह जशपुर जिले में स्थित है, जबकि रानी दरहा जलप्रपात यह जो है सुकमा जिले में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, तीरथगढ़ जलप्रपात किस नदी पर है? इंद्रावती नदी पर है, महानदी पर है, मुनगाबहार नदी पर है, शिवनाथ नदी पर है, या इनमें से कोई नहीं? दोस्तों इसका सही आंसर है मुनगा बहार। दोस्तों कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान क्षेत्र में प्रवाहित कांगेर नदी की सहायक नदी मुनगा बहार नदी पर जो है तीरथगढ़ जलप्रपात निर्मित है, जो छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची जलप्रपात है, जिसकी ऊंचाई 300 फीट है तथा यह जल जो है कई खंडों में गिरती है। याद रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, किस जलप्रपात से जल कई खंडों में होकर बहता है? अभी अभी हमने आपको बताया दोस्तों, इसका आंसर आप कमेंट कर बताइए। ऑप्शन ए है सातधारा जलप्रपात, या ऑप्शन बी रामझरना, या ऑप्शन सी तीरथगढ़ जलप्रपात, या ऑप्शन डी केदई जलप्रपात। दोस्तों इसका आंसर है तीरथगढ़ जलप्रपात। अगला प्रश्न दोस्तों, तीरथगढ़ जलप्रपात किस जिला में है? ऑप्शन ए है सरगुजा में है, या ऑप्शन बी गरियाबंद में, या ऑप्शन सी कांकेर में, या ऑप्शन डी बस्तर में, या ऑप्शन ई इनमें से कोई नहीं। दोस्तों तीरथगढ़ जलप्रपात यह जो है बस्तर जिला में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात है।
ऊंचा पूछा गया है दोस्तों, ध्यान देंगे इसमें। ऑप्शन ए है चित्रकूट, ऑप्शन बी सातधारा, या ऑप्शन सी तीरथगढ़, या ऑप्शन डी अमृत धारा। दोस्तों छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात कहलाता है तीरथगढ़, याद रखेंगे दोस्तों तीरथगढ़। अगला प्रश्न दोस्तों, तीरथगढ़ जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन है 300 मीटर है, या ऑप्शन बी 200 मीटर है, दो सौ, तीन सौ मीटर, ऑप्शन बी है 300 फीट है, या ऑप्शन सी 220 फीट है, या ऑप्शन डी 220 मीटर है। दोस्तों तीरथगढ़ जलप्रपात की ऊंचाई है 300 फीट, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। अगला प्रश्न दोस्तों, सातधारा जलप्रपात स्थित है। ऑप्शन ए है लंकापल्ली में, या ऑप्शन बी आलेगांव में, या ऑप्शन सी केरलापाल में, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका सही आंसर है लंकापल्ली में। दोस्तों इंद्रावती नदी पर लंकापल्ली के समीप बीजापुर में सातधारा जलप्रपात स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, इस राज्य की निम्नलिखित में से किस नदी पर सातधारा जलप्रपात स्थित है? ऑप्शन ए है महानदी पर, या ऑप्शन बी इंद्रावती पर, या ऑप्शन सी सबरी पर, या ऑप्शन डी अरपा पर। दोस्तों इसका सही आंसर है इंद्रावती पर। अगला प्रश्न दोस्तों, खुरशेल झरना किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए है नारायणपुर में, या ऑप्शन बी जशपुर में, या ऑप्शन सी कोरिया में, या ऑप्शन डी सुकमा में। दोस्तों खुरसेल झरना यह जो है नारायणपुर जिले में स्थित है। दोस्तों नारायणपुर में निम्नलिखित जलप्रपात है, हांदावाड़ा जलप्रपात है और नोगो बाबा। याद रखेंगे दोस्तों ये तीनों जलप्रपात हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, मलाजकुंडम जलप्रपात निम्नलिखित नदी से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन ए है इंद्रावती से, ऑप्शन बी कांगेर से, ऑप्शन सी सबरी से, ऑप्शन डी दूध नदी से। दोस्तों मलाजकुंडम जलप्रपात यह जो है जुड़ा हुआ है दूध नदी से। जी हाँ दोस्तों, कांगेर जिले में दूध नदी पर जो है मलाजकुंडम जलप्रपात स्थित है। ठीक है दोस्तों, थैंक यू आप सभी का हमारे चैनल पर बने रहने के लिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल का आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू दोस्तों, थैंक यू।